असलाम अलेकुम बच्चो बच्चो कुलास सेवंथ है सब्जेक्ट मैच्ज चैप्टर मेर वन नेम है सेट्स टोपिक का नेम है रिवी एक्सरसाइज हम कर रहे थे पहले चैप्टर की इसका कोश्चन पर वन हमने करना है तो स्टार्ट करते हैं बच्चो रवी एक्सरसाइज वन कोश्चन नमबर फॉर राइट दा फॉलिंग सेट्स इन दा सेट बिल्डर फॉर्म यहां पर कुछ सेट्स दे गए होंगे उनको हमने सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है ठीक है बच्चो तो पार्ट नमबर वन है बच्चो निच्रल नमबर वह मैं तो इल्ट जो हमने इस चीज तो आना ख शनौ içव चीज यह मैं आप लोग को प्तायओ कॉल इसको एकशर्च पर निच्छ बिलंग हो इसका पढ़ते हैं इस तरह से अब यह numbers जो हैं यह जो numbers दियो हैं बच्चों यह हैं कौन से numbers यह natural numbers है ठीक है और natural numbers तमाम तो natural numbers नहीं है यह natural numbers यह हैं कि यह 4 से बड़े बड़े हैं और 9 से छोटे हैं ठीक है 4 से बड़े और 9 से छोटे तो हम कहा देंगे कि ऐसे natural numbers जो 4 और 9 के दरम्यान में lie करते हैं यानि कि 4 और 9 के दरम्यान में होते हैं ठीक है तो यह हमने लिख दिया X such that X belongs to natural numbers यह तो हो गया natural numbers आगे यह जो बच्चो आगे start हो रहा है और इसको बोलते हैं यह जो symbol है इसको बोलते हैं और ठीक है आगे इसकी शर्त है condition शुरू हो गया आगे इसकी आगे तो नहीं लिखा 4 less than X यानि कि जो X है ना X यह X है सारे ठीक है X जो है 4 जो है less than X से ठीक है यानि कि X जो है 4 से बढ़ा है ठीक है और X less than 9 से और 9 से छोटा है 4 से बढ़ा है और 9 से छोटा है तो यह ऐसे नमबर जिसमें आजेंगे यानि कि 5,6,7,8 ठीक है बचो तो अब पार्ट नमबर 2 इसका स्टार्ट करते हैं B is equal to 0,1 and 2 ठीक है यह बचो 0 से जो नमबर से स्टार्ट होते हैं वो होते हैं whole numbers मुकमल अदाज इनको और दूमें बोलते हैं तो इसका आंसर बचो होगा यह तो आना ही आना सबके साथ बचो इतना मैंने आप लोगों को बहुत दफा यह करवाया हुआ X such that X belongs to ठीक है अब यह numbers हैं कौन से यह whole numbers हैं whole numbers को हम capital W से show करवाते हैं तो हमने आगे लिख दिया है W ठीक है यह हमने लिख दिया X such that X belongs to W और X जो है less than है 3 से 3 से छोटे छोटे यानि के हमने whole numbers लिख देने हैं ठीक है बचो यह इसका condition है आगे है part number 3 C is equal to A, E, I, O, U यहाँ पर बचो देखें यह कौन से letters लिखे हुए है यह आपको letters पढ़के याद आजाने चाहिए कुछ vowel letters ठीक है vowel letters है यह तो हम यहाँ पर लिखेंगे X such that X is a set of vowel letters of English alphabets ठीक है तो A is equal to X such that X is a vowel of the English alphabets ठीक है तो यह इसका answer हो गया अब part number 4 और part number 5 वो रह गए हैं वो आप लोगोंने बचो खुद से करने हैं ठीक है अब मैं आप लोगों बुक से इसका page number बताता हूँ page number है इसका बचो 19 यह देखें end पे last way और इसका बचो जो है हमने question number 4 किया ठीक है यहाँ तक मैंने आप लोगों थ्री पार्ट्स करवाए है बगाया 4 और 5 पार्ट आप लोगोंने खुद करने है ठीक है ओके बच्चो अलाहाफेस